हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
साथियों नमस्कार। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि PMC लीव हम कैसे ले सकते हैं HRMS के माध्यम से। PMC लीव लेने के लिए आपके कुछ रूल्स बनाए गए हैं, वह रूल्स भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। और कई विभाग ऐसे हैं जिनमें अभी PMC की छुट्टी लगाई जाती है, लेकिन रेलवे में ही कई विभाग ऐसे हैं जहां पर PMC छुट्टी जो है आपकी अप्लाई नहीं होती, वहां पर PMC अलाउ नहीं होती है। जैसे कि आपके रनिंग्स हो गया और आपका वर्कशॉप हो गया, इनमें PMC चलती है। और कई विभाग विभाग ऐसे हैं जैसे जो इलेक्ट्रिकल हो गया, टीआरएस हो गया, इनमें PMC नहीं मान्य होती है और इस पे PMC नहीं लगाई जा सकती है। तो यह आप अपने विभाग से पता कर लें कि आपके यहाँ PMC लगती है या नहीं लगती है। यदि लगती है तभी आप PMC का जो है LHAP है यह लगा सकते हैं, अन्यथा आप नहीं लगा सकते हैं। PMC लीव लगाने के लिए आपको एक एमबीबीएस डॉक्टर से सर्टिफिकेट बनवाना होगा, जो कि अधिकतम आप तीन दिन का लगा सकते हैं। उस सर्टिफिकेट में यह लिखा होना चाहिए कि यह कर्मचारी ने इस दिन से इस दिन तक यहाँ पर बीमार रहा है, इलाज करवाया है और अब यह फिट हो गया है। यानी कि आप जिस दिन का लेंगे, यानी कि जिस दिन आप फिट होंगे उस दिन तक का आप जो है छुट्टी ले सकते हैं और अगले दिन आपको ड्यूटी पर आना आवश्यक है। अधिकतम आप तीन दिन का ले सकते हैं या आपके यूनिट में कम ज़्यादा हो तो वह भी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अब हम जानते हैं कि HRMS पर इस छुट्टी को कैसे हम भरेंगे। HRMS पर इसको भरने के लिए COL इसको बोलते हैं, COL, और इसको भरने के लिए हम सबसे पहले अपना HRMS ऑन करेंगे। इसको अभी हम ऐप पर नहीं भर पाएंगे, इसलिए आप क्रोम में जाकर ही इसको डेस्कटॉप साइट पर या क्रोम में जाकर ही आप इसको भर पाएंगे। लीव मैनेजमेंट वाले कॉलम पर जाएंगे, इसके बाद आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास ये फॉर्म खुल के आता है, जैसे हम अपनी नॉर्मल छुट्टियां भरते हैं। तो इसमें आप देखिए नेचर ऑफ लीव, इसमें नेचर ऑफ लीव में यह दिया गया है, नीचे जो डेड डैश लाइन खींची है इसके नीचे COL commuted leave, COL, इसको भी, इसको ही हम अपनी आम भाषा में PMC लीव बोलते हैं, बहुत ही जगह PMC लीव ही बोला जाता है। तो इसको हम क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर ये 216 LHAP, इसको LHAP भी बोला जाता है। तो यह छुट्टियां आपकी LHAP में कटेंगी और जितने दिन की आप छुट्टी लोगे वह आपकी, जैसे एक दिन की लेंगे तो इसमें से दो LHAP leave half average पे आपकी दो इसमें कट होंगी। तो जैसे मैं एक डेमो के लिए भरता हूँ कोई छः तारीख से सात तारीख तक, तो देखिए इसने इसमें दो दिन की है, लेकिन four day LHAP balance will be detected for leave type of COL applied. इस पर लिखा हुआ है कि आप दो दिन की भरेंगे, लेकिन इसमें चार दिन की LHAP कट जाएगी। और इसी के, इसके बाद आप जो है, यदि आप अपने हेडक्वार्टर से बाहर थे तो आप इसमें यस करेंगे, अन्यथा नो करेंगे। Ground on which leave applied, तो आप रीजन लिखेंगे, मुझे बीमार थे या तबीयत ख़राब थी, जो भी है आप इसमें लिखेंगे। इसके बाद आपको इसमें अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट, आपको डॉक्यूमेंट ज़रूर से ज़रूर इसमें पीडीएफ फॉर्मेट में आपको अपलोड करना है, जो कि डॉक्टर का सर्टिफिकेट होता है। इसके साथ ही आप एक एप्लीकेशन नॉर्मल लिख सकते हैं अपने सुपरवाइज़र के लिए कि सर मैंने, मैं इस तारीख से इस तारीख तक बीमार था और मैं इस डेट में मैं ड्यूटी पर नहीं आ सका हूँ और मैं अब मैं ड्यूटी करने के लिए समर्थ हूँ और इसलिए मेरी पिछले तीन दिन की या दो दिन की जितने दिन की है मेरी COL को स्वीकृत किया जाए। आप उसको भी इसमें इस फाइल में अटैच इसके साथ कर सकते हैं। तो पीडीएफ फॉर्मेट में इसको करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर फॉरवर्ड के लिए अपने जो सुपरवाइज़र हैं जिनसे आप छुट्टी सैंक्शन कराते हैं उनका नाम या आपकी HRMS ID कुछ भी डालेंगे तो उनका नाम आ जाएगा यहाँ पर। इसके बाद आप उनको क्लिक करके सबमिट एप्लीकेशन पर क्लिक करके आप उनको बहुत ही आसानी से सबमिट कर सकते हैं। इस तरीके से आप HRMS द्वारा COL leave को, Commuted Leave को आप भर सकते हैं। यदि आपको कोई कन्फ्यूज़न है, कोई सवाल है तो आप मुझे comment बॉक्स में comment करें और पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे कि इसी तरह के लेटेस्ट और यूनिक कंटेंट आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।